नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Trick Point में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में मध्यप्रदेश में यूनेस्को द्वारा घोषित विश्व धरोहर स्थल को जो भी हैं उनको ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। ठीक है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि ये टॉपिक आपका आसानी से क्लियर हो सके। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैं आपको बता दूं कि अभी तक मध्यप्रदेश में तीन ही ऐसी स्थल हैं जिनको यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल के रूप में शामिल किया हुआ है, लेकिन दो और हैं जिनका मार्च 2021 में दौरा किया जाएगा यूनेस्को की टीम द्वारा, तो अगर हो सकेगा तो उनको भी शामिल कर लिया जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल तो तीन है लेकिन पाँच होने की संभावना बनी हुई है। वो कौन से हैं? पहला तो ग्वालियर का किला और दूसरा है ओरछा का किला। ठीक है, तो ये दोनों हैं। तो फिलहाल हम लोग जो तीन हैं इनको याद करते हैं ट्रिक के माध्यम से, जो भी चीज़ें इनके अंदर महत्वपूर्ण होंगी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो भी अभी तक के मध्यप्रदेश के वीडियो मैंने अपलोड किए हुए हैं ट्रिक के माध्यम से उनको देखना चाहते हैं तो उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। सभी वीडियो की आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से आप सभी वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं भीमबेटका की गुफाओं की। तो जो भीमबेटका की गुफाएं हैं यह रायसेन जिले में स्थित हैं। याद करना है कि भीमबेटका की गुफाएं कहाँ स्थित हैं। तो यहाँ पर रायसेन में एक शब्द लिखा हुआ है राशन। ठीक है, रायसेन, राशन, राशन मतलब खाने की सामग्री की बात हो रही है। और भीमबेटका में एक शब्द लिखा हुआ है भीम। तो जाहिर सी बात है भीम को अगर खाना दिया जाएगा तो थोड़ी मात्रा में तो खाएंगे नहीं। आपने अगर देखा होगा महाभारत तो आपको पता होगा भीम जो है बहुत ज़्यादा राशन लेते थे, सबसे ज़्यादा राशन लेते थे। तो याद रखिएगा भीमबेटका की जो गुफाएं हैं कहाँ स्थित हैं? राशन से रायसेन जिले में। ठीक है, और मैं आपको बता दूं कि जो भीमबेटका की गुफाएं हैं यह आदिमानव द्वारा बनाए गए शैल चित्रों और शैलाश्रयों के लिए प्रसिद्ध है। इसकी खोज की अगर बात करें तो स्वर्गीय डॉक्टर विष्णुधर वाकणकर द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में की गई थी और इसको वर्ष 2003 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया था। तो यहाँ पर दो चीज़ें याद करनी हम लोग को, पहला तो जिन्होंने खोज की थी उनके नाम को याद कर लेते हैं और दूसरा इसको कब यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल किया गया था उसको भी याद कर लेते हैं। तो यहाँ पर भीमबेटका में एक शब्द लिखा हुआ है भीम बैठका, यानी भीम के बैठने के लिए बनाया गया बैठका। तो आपको पता है कि अगर कोई बैठका बनाया जाएगा तो जाहिर सी बात है कि किसी न किसी पेड़ के छाव में बनाया जाएगा। वैसे तो बैठका बनाया नहीं जाएगा कि पूरा टाइम धूप लगे गर्मियों में भी। तो क्या होता है कि किसी न किसी ट्री के नीचे बैठका बनाया जाता है जिससे कि ट्री का जो है छाँव भी रहे। तो ट्री से आपको थ्री याद आएगा, ट्री थ्री, तो आपको ऐसे याद आ जाएगा कि 2003 में यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में इसको शामिल किया गया था। किसको? भीमबेटका की गुफाओं को। और साथ ही साथ अगर आपको डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर को याद करना है तो वाकणकर में वाक शब्द लिखा हुआ। वाक का मतलब क्या होता है? आपने सुना होगा एक वाक स्वतंत्रता अनुच्छेद 19 के अंतर्गत। तो वाक का मतलब क्या होता है? बोलना होता है। ठीक है, तो आपको पता है कि बैठका के नीचे सभी बैठ के लोग क्या करते हैं, एक दूसरे से बात करते हैं, नहीं बोलते हैं। तो ऐसे भी याद कर सकते हैं आप इनका नाम कि डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर ने इसकी खोज की थी, ठीक है। तो याद रखिएगा इन चीज़ों को, ये तीन चीज़ें महत्वपूर्ण होंगी आपके लिए कि भीमबेटका की गुफा कहाँ है, रायसेन में है, और इसको यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में कब शामिल किया गया था, 2003 में, और इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी, तो डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर द्वारा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे वाले को देख लेते हैं। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है सांची का स्तूप, और ये भी रायसेन जिले में स्थित है। और मैं आपको बता दूं कि यह बौद्ध धर्म का प्रतीक तीर्थ स्थल है। इसका जो निर्माण है वह ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में सम्राट अशोक ने करवाया था। और सांची की स्तूप की खोज की अगर बात करें तो इसकी खोज की थी जनरल टेलर ने, ठीक है। और इसको यूनेस्को द्वारा सन उन्नीस सौ नवासी में विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। तो अब इनको याद कर लेते हैं, ठीक है, जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट है सबको याद करते चलते हैं। तो सबसे पहले याद करते हैं कि सांची के स्तूप किस जिले में है, तो रायसेन में है। तो सांची में एक शब्द लिखा हुआ है सच। आपको पता है कि अगर कहीं भी सच बोला जाए तो क्या होता है कि लोग राय बनाने लगते हैं कि हो सकता है इसने झूठ बोला हो या फिर सच बोला हो। अदालत की बात कर लेते हैं तो वहाँ भी लोग राय बनाते हैं कि हो सकता है इन्होंने झूठ बोला हो या फिर सच बोला हो। तो सच और झूठ के लिए राय होता है, तो राय से आपको रायसेन याद आ जाएगा, ठीक है। और ये याद करना है कि इसको बनवाया किसने था, तो सम्राट अशोक ने। तो अशोक में एक शब्द लिखा हुआ है आंसू, ठीक है। और बोलते हैं ना कि जो सच्चे व्यक्ति होते हैं अगर उनको झूठा करार कर दिया जाए तो उनकी आंखों से बहुत जल्दी आंसू आ जाते हैं। जो सच्चे आंसू होते हैं बहुत जल्दी आ जाते हैं। तो आंसू से आपको अशोक याद आ जाएगा। तो याद रखिएगा सांची की स्तूप का निर्माण किसने करवाया था, अशोक ने करवाया था। और खोज किसने की थी, तो खोज की थी जनरल टेलर ने। तो टेलर में टेल शब्द लिखा हुआ है, टेल मतलब क्या होता है, बोलना, ठीक है। तो आपको पता है सच बोला ही जाता है तो टेल किया जाता है सच। तो याद रखिएगा ऐसे कि इसकी खोज जनरल टेलर ने की थी। अब बचता है कि विश्व धरोहर में कब घोषित किया गया था या फिर विश्व धरोहर इसको कब घोषित किया गया था, सन उन्नीस सौ नवासी में। तो नवासी में शब्द लिखा हुआ है नासी, ठीक है, नवासी नासी। तो क्या होता है कि जो झूठ होता है ना तो कहीं ना कहीं वो पकड़ा ही जाता है, ठीक है। मतलब सभी काम आपके नाश देता है अगर कोई बंदा झूठ बोलता है। सच जो होता है हमेशा सच ही होता है, उसको बदला नहीं जा सकता, लेकिन झूठ को बदला जा सकता है। तो जो झूठ होता है सभी काम को नाश देने की क्षमता रखता है। तो नासी से आपको नवासी याद आ जाएगा। तो याद रखिएगा सन उन्नीस सौ नवासी में इसको विश्व धरोहर घोषित किया गया था, ठीक है। तो दोनों को हम लोगों ने याद कर लिया अच्छे से, जो भी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण पॉइंट है। अब हम लोग बात कर लेते हैं अगले की, तो वह है खजुराहो का मंदिर। यह स्थित है छतरपुर जिले में, ठीक है। और छतरपुर जिले में जो खजुराहो के मंदिर है इसका निर्माण दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में चंदेल शासकों ने करवाया था। और सन उन्नीस सौ छियासी में खजुराहो मंदिर को विश्व धरोहर घोषित किया गया था यूनेस्को के द्वारा। तो यहाँ पर तीन चीज़ याद करना है फिर से, एक तो किस जिले में स्थित है ये, दूसरा कि इसका निर्माण किसने करवाया था, और तीसरा कि इसको विश्व धरोहर कब घोषित किया गया था यूनेस्को के द्वारा। तो यहाँ पर तीन चीज़ों को याद करना है, पहला तो छतरपुर जिले में स्थित है, दूसरा चंदेल शासकों द्वारा इसको बनवाया गया, और तीसरा उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को के विश्व धरोहर में यह शामिल हुआ था। तो खजुराहो में खजूर शब्द लिखा हुआ है और खजूर से आपने एक मुहावरा सुना होगा, वह मुहावरा है कि आसमान से गिरे और खजूर में अटके।
तो अगर खजूर में नहीं अटकेंगे तो कहाँ गिरेंगे? डायरेक्ट ज़मीन में गिरेंगे, या फिर आप देख रहे हैं कि इस टाइम पे डेवलपमेंट ज़्यादा हो रहा है, हर जगह घर बन रहे हैं, तो घर बन रहे हैं तो लोग कहाँ गिरेंगे फिर? घर के ऊपर यानी छत में गिरेंगे, यानी आसमान से गिरे और खजूर में ना अटके तो कहाँ गिरेंगे फिर? डायरेक्ट छत में गिरेंगे। तो छत से आपको छतरपुर याद आ जाएगा। और ऐसा भी आपने सुना होगा कि आसमान से अब गिरेंगे तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं ऊपर अटके रहे होंगे पहले, तो हो सकता है चाँद में अटके हों, सूरज में तो जा नहीं पाएंगे, सूरज में जल जाएंगे, तो हो सकता है चाँद से गिरे हों डायरेक्ट और फिर खजूर में अटके हों। अब आसमान में तो कोई लटकता नहीं रहेगा, चाँद में होगा, वहाँ से जंप करेगा, खजूर में अटक जाएगा, तो चाँद से आपको चंदेल याद आ जाएगा, ठीक है। और छियासी में एक शब्द लिखा हुआ है छायासी। हालांकि खजूर के पेड़ को ऐसा बोलते हैं कि पंछी को छाया नहीं, फल आ गया थी दूर, मतलब कि पंछी को भी छाया नहीं दे पाता और फल भी बहुत दूर लगे होते हैं। लेकिन ऐसा कह सकते हैं कि जो खजूर है वह एक प्रकार का ट्री है, यानी पेड़ है, तो थोड़ा बहुत छाया दे सकता है। तो खजूर का पेड़ छाया देता है, तो छाया से छियासी आप याद रखिएगा। तो इस तरह से जो भी खजुराहो संबंधित महत्वपूर्ण चीज़ें थी हम लोगों ने याद किया कि यह किस जिले में स्थित है, छतरपुर में। निर्माण किसने करवाया था, चंदेल शासकों ने, और इसको विश्व धरोहर में कब शामिल किया गया था, उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। तो इस तरह से अपने टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब हम लोग एमसीक्यू टेस्ट की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो जो भी संबंधित एमसीक्यू टेस्ट होंगे उनको भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि जो भीमबेटका की गुफाएं हैं वह किस जिले में स्थित हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी रायसेन जिले में, ठीक है। जो भीमबेटका की गुफाएं हैं वह रायसेन जिले में स्थित है। मैंने आपको बताया था कि भीम के लिए राशन बहुत ज़्यादा लगता है, यानी भीम बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं, ठीक है। तो राशन से रायसेन, तो सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। और मैंने आपको एक चीज़ भी बताई थी कि यहाँ पर आदिमानव द्वारा बनाए गए शैल चित्र और शैलाश्रय बहुत हैं, इसी के लिए यह प्रसिद्ध है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप प्रमुख शैल चित्र और शैलाश्रयों को याद करना चाहते हैं कि वह कहाँ पे स्थित हैं, तो उसके लिए पहले से ट्रिक अपलोड है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही कन्फ्यूजन टॉपिक है, ठीक है। मतलब याद करने में बड़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, लेकिन फिर भी मैंने उसको बहुत ही आसानी से याद करवा दिया है, तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है कि जो भीमबेटका की गुफाएँ हैं इसको यूनेस्को के विश्व धरोहर में किस वर्ष शामिल किया गया था। तो सही जवाब क्या है वो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी 2003 में। मैंने आपको बताया था कि भीम के लिए जो बैठका बनाएंगे तो ट्री के नीचे बनाएंगे, ट्री के नीचे क्यों, क्योंकि छांव रहेगी, ठीक है। तो ट्री से थ्री यानी 2003 में इसको यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल किया गया था, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन नंबर तीन हमारे सामने है कि सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था। तो सही जवाब क्या होगा इसका, ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी सम्राट अशोक ने। जो सम्राट अशोक थे इन्होंने सांची के स्तूप का निर्माण करवाया था। अगर आपसे पूछा जाता है कि सम्राट अशोक जो थे वह धर्म परिवर्तन करने से पहले कौन थे, मतलब कौन से धर्म से संबंधित थे, तो सही जवाब क्या होगा उसका? हिंदू धर्म, ठीक है। बाद में वह उन्होंने बौद्ध धर्म का अपना लिया था, ठीक है। जब कलिंग का युद्ध हुआ था उसमें भीषण नरसंहार करने के बाद उनकी जो आत्मा है वह अंदर से झिकझोर रही थी और उन्होंने फिर क्या किया था कि वहीं से उनका धर्म परिवर्तन यानी हृदय परिवर्तन हुआ, तो उन्होंने फिर धर्म परिवर्तन कर लिया था और उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। उसके बाद उन्होंने बहुत सारे ऐसे निर्माण करवाए थे स्तूपों का। अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है कि जो खजुराहो का मंदिर है वह किस जिले में स्थित है? तो सही जवाब क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर बी यानी छतरपुर जिले में, ठीक है। खजुराहो का जो मंदिर है छतरपुर जिले में स्थित है। निर्माण किसने करवाया था? तो चंदेल शासकों ने, और यूनेस्को द्वारा इसको विश्व धरोहर में कब शामिल किया गया था? सन उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि जो सांची का स्तूप है इसको विश्व धरोहर में कब शामिल किया गया था यूनेस्को द्वारा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। उम्मीद है कि आपको याद हो चुका होगा क्योंकि मैंने सभी पॉइंट को अच्छे से याद करवा दिया है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे हैं तो कमेंट करके बता दीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। क्यों? क्योंकि उनकी भी मदद हो सके। ज़रूरी नहीं है कि सबको ये वीडियो मिल रही हो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।